हलो दोस्तों स्वागत से आप सभी का हमारे यूटूब चैनल में तो आज मैं आपको कुछ ऐसे कोर्स के बारे में बताने वाला हूं जो बिल्कुली फ्री आप कॉस्ट है बस आपके एक क्लिक पे वो कोर्स आपको मिल जाएंगे तो चलते हैं स्टार्ट करते हैं वीडियो द यह वेबसाइट आपको 50 से ज्यादा फ्री कोर्स आपको प्रवाइड कराएगी और यह जो कोर्स हैं यह बड़ी-बड़ी यूनिवर्सिटीज के हैं बड़े-बड़े जो आई-टी कंपनियां हैं उनकी हैं इन में से एक आई-टी कंपनी जैसे की एसेंचर हो गया फिर आ यहां पर आपको अलग-अलग केटेगरी आपको मिल जाएगी जो भी आपका सब्जेक्ट है जिस भी फिल्ड में आपकी रूची है आप वह यहां से अपना मन पसंदिता आप फिल्ड करके कैटेगरी सेलेक्ट करके और यहां पर दे सकते हैं यह सारे कोर्स आपके कोर्स जिसमें कि आपके पाइटन सामील है मसीन लर्निंग सामील है फिर डेटा विजुलाजेशन और भी बहुत सारे कोर्सेस जो की काफी नए कोर्सेस जो भी लेटेस्ट कोर्सेस हैं वो भी आपको यहां पर देखने को बिल जाएगा और इसके लिए यह एक विबसाइट तो यहां पर अगर आप फ्रॉंट इंड डेवलपर हैं या फिर फ्रॉंट इंड डेवलपर की जो इतनी भी टेकनोलोजी सें उन सब के बारे मैं पढ़ना चाहते तो यह आपके लिए है तो यहां पर आप आओगे जब तो आपके सामने एक एक एजुकेशन एक्टिव ना और देखने को अगरिए तो यहां पर देखने को रहे हैं और बहुत सारी चीज है तो आप हम चलते हैं अपने अगले सब्सक्राइब को देखने को मिल जाते हैं इस कोर्स का लिंक में आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पड़े वह हैं आप जाकि वहाँ से उसे देख सकते हैं अगला जो हमारा कोर्स है वो कोर्स नमर शिक्स यहां पर है कोर्स जो मिलेंगे वो सिर्फ दो महिने के लिए फ्री होंगे उसके बाद आपको इसके लिए पे करना होगा है और यह जो आफर है बिल्कुल यह भी पैसा पे नहीं करना है आप इसे एकसेस कर सकते हैं अब अगला जो हमारा कॉर्स है कॉर्स नंबर सेवन वो है jetbrains.com करके यह कंपनी है जिसके काफी सारे बड़े-बड़े software अवेलेबल है IDE इसके चलते हैं कुछ टूल्स चलते हैं ठीक है यहां पर आप 1500 घंटे 1500 घंटे आप फिरी में पढ़ सकते हो उससे ज्यादा पढ़ाई करोगे तो यहां पर इसके लिए कुछ चार्ट देना है पर फिर भी 1500 घंटे बहुत होते हैं इनमें से आप काफी सारे चलते हैं भी जिट ब्रेंज की वब्साइट प्याज आएंगे और यहां पर इसकी जितने भी कोर्स अवेलबल हैं जिसे कि जावा पे पाइधन पर और कोटलिंग पर यहां पर अपने जो भी पढ़ना लिखना चाहते हैं वह आप यहां पर कर सकते हो ठीके आगे चलेंगे हम जो हमारा अगला जो है वह है नमबर आठ कोर्स नमबर आठ और सास सास इन्रस्ट्री से जुड़ी कोर्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगी इसका लिंक में वीडियो के दिस्क्प्सर दे दूगा सबका लिंक दे दूगा आप वहां से देख लिए आगे चलेंगे कोर्स पर क्या है application development इसके development से related जितने भी courses है सब आपको यहां पर मिल जाएंगे ठीक है आगे चलेंगे हमारा उसके बाद हमारा आजाता है course number 11 जो की है react development से जुड़ा हुआ तो अगर आपको react अच्छा लगता है कि आप आप यहां पर जाके काफी सारे premium जो courses available है अच्छी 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 अच्छे लोगों या पिर अच्छी प्रोफेसर ने जो इसे अप्रोड कर रखा है तो आप उसे जाके देखो कर सकते हैं अगला जो हमारा course है course number 12 यह है आपका व्रक्षपी टोपिक्स के स्थे मिघनिगांग करेंगी तो ज्येसे आपके सामने इक website को क् цен लिएगी यहां आपको कई तरह के को मिलंगी यहां कहा इक है डेटा तो डेटा से रेलेटड यहां एक डेटा डेटा अन एक हैंवार्स से on 6 फॉर सग करिश्याइब लत हr आपको यहां पर जो पूर्ससे वह पर मिल जाएंगे वर्क्सपथ आगे चलेंगे उसके लिए चाहिक लिए पर यहां पर दुनिया बर की फ्री प्रीर को इस जए ज यहां पर यहां पर मिल जाएगे टाइक इसका लिंक में देढ़ा आप चक्रिक करो अगला जो आता है 50 plus bit free courses develop your skills with free courses तो यहां पर 50 से भी ज्यादा free courses आपको मिल जाएंगे और यहां से जाके आपको अपने skills को develop कर सकते हैं इसमें क्या क्या courses हैं वो मैं आपको बताता हूं पहले हम इस link पे क्लिक करेंगे तो bit degree नाम से website open होगी यहां पर आप आएंगे तो आपक और उसके बाद एक है आपका आजाता है यहां पर Amazon affiliate marketing आगर आप सीखना चाहते हैं यह कोर्स आप दे सकते हैं यूटूबर आप बनना चाहते हैं YouTube पे कैसे चैनल क्रेट करें इसका भी आपको यहां पर मिल जाएगा फिर WordPress marketing से रिलेटेड आपको वीडियो मिल जाएंगे उ जो की आपके काम की हैं आगे चलेंगे हम अपने लास्ट कोर्स की तरफ तो यहां पर आपको क्या रहा है कि free oracle cloud database training आपको यहां पर मिलेगी आप इस link पर क्लिक करोगे तो अब Oracle database सीखना काफी अची बात है आप तर कर पातो हो तो बहुत अची बात है और ऐसे में यहां प आपको जो चीजे होंगी काफी हट के मतलब अब तक जो स्कूल आपने पर पढ़ा है तो वो चीजे डिफरेंट होती है पर जब आप उस organization से सीखते हो जिसने उसे फुद डेवलप किया है तो वो चीजों को बड़ा ही detailing में आपको समझाता है ठीक है तो यहां पर मैं चाहत हूं कि ज्यादा तर लोग जो डेटाबेस पर काम कर रहें वो एक बार इस को जरूर देखें इससे उनकी डेटाबेस से रिलेटेड जो भी क्वेरी होगी आप जो भी कुछ ऐसा कुछ हो का टॉपिक जो उनको समझ में ना आता हो तो वह क्लियर हो जाएगा ठीक है तो यह जो थे कुछ कोर्स जिनका मैंने अपको जिक्र पर ना अपरहां से करना कोशिष यह करना कि एक बार में सिर्फ डॉपर कोर्स के हां करें करना क्योंब कि मुल्टिफल पर्च आप स्लेट करलो गये तो कोई भी कुर्स आप पढ़न ही ठीक है थोड़ा आप इसको पढ़ोगे फिर थोड़ा उसको पढ़ोगे फिर कंफ्यूज हो जाओगे कि कौन साथ को रहे तो एक डिसाइड करो क्या करना है उस कोर्स में इन्रोल करो और लॉक्डाउन में जो आपका समय बचा हुआ है इस समय को आप इन वीडियो की हेल्प से आप विटाओ कुछ नया सीखो है ना मिलते नए वीडियो के लिए टेक के लिए टेक केर बाबाए